मा बंगला मुखी धाम गुड मोहर सटी नजदी के लम्मा परिट चौंग चाल अंदर में मा बंगला मुखी जिके नेमित शंक्लाबद सबताई के दिवे हवन्यक्य का आयोजन मंदिर परिसर में किया गया सरप्रथम ब्रह्मनों द्वारा मुखी जमान मानव शर्मा से विदिवत वैतिक रिति अनुस्वार 55 पूजन, 65 पूजन, नवग्रे पूजन पूजन पुरांत सब अरिवार हवन्यक्य में अफुप्तियां टलबाई की और उनका अर्थ समझाते हुए काया कि जिन पर प्रभूश्री रामजी की क्रिपा होती है, उन्यों कोई सांसारी के दुख छो भी नहीं सकता, जिसके अंदर कपट जूट और माया नहीं होती, उन्हीं के रेदे में रगुपति राम बसते हैं इस अफसर पर पूनम प्रभाकर, सरोजवाडा, रूपम प्रभाकर, सुनीता, अंजो, गुर्वीर, प्रीती, मंजो, प्रिया, अमरिंदर सिंग, बावा, हल्चल, बलदेव सिंग, सहीत, भारी संक्या में भक्ते जन उपस्तित रहें, वहीं हवन्जय के उपरांत विशार लंगर मंठारे का योचन भी किया गया, जालंधर से हल्चल के लिए कैमरावेन सुरेंदर बावा की रीपोर्ट महामाईदे दर्वारते नकम अस्तखुंती है, खवर्यगे अउधिया डाल दी है, और अपने-अपने मन दिया मनों कामनमा महामाईदे नमित भूंती है, और पाव महामाईदे चुड़ना चुरफ्ती है, जिकदंबा चुड़ना जहीं बारंबार अर्दास भेंती है, कि अपने पाव दुश्की बिनाए रखो, और तो अड़े यडे सेवादा, तो अड़े पगत है, और महामाईदे दिर्वारते एदियान और अपने यह चोड़ियां खुशिया दिना पाव कि लेकिना, इस दिन आलला में दसना जन्ना श्री गनेश जी महाराजी निनमित साथ वजे को कारिकर्म शुरू होएगा, सब तो पहला पुजारजना, उस दो बाद पजनबंद की केजितन है, और लंगरपुन डारा नो वजे तो लाएके प्रभू इच्छा तक चलेगा, शनी बार, रभी बार और सौंबार, शाम साथ वजे तो लाएके नो वजे कारिक कर्म होंगे, उस तो प्राम को जन प्रशाद होएगा, सारे आंदे सेवादा रमोरे हत, कर्वद प्रार्थना हाद जोड़के, कि वह पॉंचत और गनेश जी महाराइदा शीर वाइना है, जाय मात्ता दी,